गिरफ्तारी का है और उसके बाद मृत्यु का है। तो आंकड़े ही बताते हैं प्रायोरिटी सरकार की क्या है। मगर जब आप ए के सैंतालीस लेकर एंगेज करोगे सिक्योरिटी फोर्सेस को और गांवों को, तो इसके लिए तो हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है।
सर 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 इधर सर सर इधर
अरे भाई माइक लेकर बोलो ना।
सर, ये जो टारगेट हमने मार्च दो हज़ार छब्बीस का रखा है सर, इंडिया को नक्सल फ्री करने का, क्या एक रियलिस्टिक टारगेट है और इसमें अभी क्या हर्डल्स अभी आज की डेट में है सर?
देखिए, हर्डल मैं बीच में साझा करना नहीं चाहूंगा, आपके बहुत सारे हर्डल थे, मगर पांच साल में काफी हर्डल से मुक्त किया गया है। अब जैसा मैंने आगे कहा कि बहुत कम जिले और बहुत कम पुलिस स्टेशन पर ये सीमित होकर रह गया है। मुझे विश्वास है कि हम वहां तक कर पाएंगे।
जब जब सर, मैं राजेश मिश्रा बोल रहा हूँ आई बी सी चौबीस से। जब जब नक्सल ऑपरेशन होता है, आप लोगों को सफलता मिलती है, तो विपक्षी पार्टियों द्वारा यह आरोप लगाया जाता है कि फर्जी मुठभेड़ है, तो इसको रोकने के लिए आप लोग क्या प्रयास?
आप क्या मानते हो फर्जी मुठभेड़ है?
नहीं, मैं तो मानता नहीं हूं, इसीलिए सवाल।
बस तो फिर काहे को सवाल पूछ रहे हो, उनको बोलने दो।
विपक्षियों को किस तरह से जवाब देंगे?
देखिए, कांग्रेस कांग्रेस का काम कर रही है, हम हमारा काम कर रहे हैं। कांग्रेस की सरकार थी, यहां पर नक्सल मूवमेंट को एक प्रकार से सारे अभियान स्लो हो गए थे। अब सारे अभियानों में तेजी आई है, सरेंडर भी ज्यादा होता है, अरेस्ट भी ज्यादा होते हैं, मारे भी ज्यादा जाते हैं और सजा भी ज्यादा हो रही है। तो हमारी छत्तीसगढ़ सरकार ने हर मोर्चे पर बहुत अच्छी सफलता प्राप्त की है। न केवल ऑपरेशन में और सरेंडर में, विकास के कामों में भी तेजी बहुत आई है।
सर, इसी से जुड़ा सवाल है कि पिछले पाँच साल में भूपेश की सरकार थी छत्तीसगढ़ में, तो आपकी ये भाजपा की सरकार आते ही जो कार्रवाई पिछले आठ महीने में हुई वो पिछले अन्य वर्षों की तुलना में बहुत कम संख्या थी। तो अक्सर ये माना जाता रहा था कि केंद्र और राज्य का समन्वय नहीं हो पाता, ये आरोप भी लगते रहे हैं। इसको आप किस तरह से देखते हैं?
मेरा ऐसा कोई आरोप नहीं है, आप इसमें राजनीति मत डालिए। हमारी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है, कोऑर्डिनेशन भी अच्छा है, तो नतीजे भी अच्छे मिल रहे हैं।
सर, आज महबूबा मुफ्ती ने बयान दिया है कि भाजपा और पी डी पी का जो गठबंधन था वो एजेंडे पर हुआ था और नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो गठबंधन है वो सीटों के आधार पर हुआ है।
सर
तो उनके इस बयान के बाद महबूबा मुफ्ती ने कहा है आज,
किस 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 की? नहीं, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का बयान
नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो गठबंधन है वो सीटों के आधार पर हुआ है और भाजपा और पी डी पी का जब गठबंधन हुआ था वो एजेंडे के आधार पर हुआ था। तो अब उनके बयान से क्या ये माने कि अगर जम्मू कश्मीर में जरूरत पड़ती है तो भाजपा पी डी पी के साथ गठबंधन करेगी?
नहीं, हमने ऐसी कोई बात न करी की नहीं है, और जहां तक मैं समझता हूं उन्होंने भी नहीं करी।
सर मेरा नाम
गृहमंत्री जी, गृहमंत्री जी एक मिनट, गृहमंत्री जी,
ये एक मिनट एक मिनट भाई, मैं एक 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 मिनट बैठ जाओ, एक मिनट बैठ जाओ, एक मिनट बैठ जाओ।
सर मेरा गृह मंत्री जी,
सबसे पहले नक्सलवाद के सवाल समाप्त हो, उसमें हाथ कम खड़े होते थे। पॉलिटिकल सवाल एक ही एक आया, उसमें पचास हाथ खड़े हो गए। पहले नक्सलवाद से जुड़े हुए सवाल।
गृह मंत्री जी, मेरा प्रश्न।
सर naxal से सम... सर मेरा नाम वैभव है, लल्लूराम डॉट कॉम से हूँ मैं। सर naxal प्रभावित क्षेत्र के जो स्थानीय लोग हैं, रोजगार को लेकर क्या कार्य योजना है? और विपक्ष की तरफ से ये बहुत प्रचारित किया गया है कि नगरनार स्टील प्लांट का निजीकरण किया जा रहा है, इसमें कितनी सच्चाई है सर?
देखिए, जहां तक रोजगार का सवाल है, मैंने कहा, शायद आपका ध्यान नहीं रहा कि कितने हमने स्किल डेवलपमेंट के काम किए हैं, कितने रोजगारी की ट्रेनिंग के लिए बड़े।